आज मैं आपसे बिल्कु साइन्टिफिक बात करूँगा, समझिएगा, विंदाज सुनिएगा, और समझ में आए, तो उसे सुनकर समझकर औरों को शेयर कीजिएगा, देखिए, आपको पता है कि संकर जी के उपर दूध क्यों चड़ाया जाता है, संकर जी पर दूध ना चड़ाओ, इस बात की पिक्चर बना दी, करोडों खर्च करके पिक्चर बना दी, और जिस पिक्चर से इन्हों ने ये मैसिज दिया, कि संकर जी पर दूध ना चड़ाओ, गरीवों में बाटो, उस पिक्चर ने लगभग एक हजार करोड का बिजनिस किया, अब मेरा सवाल उन पिक्चर बनाने वालों से, कि जब आपको गरीवों कितनी ही चिंता है, कि दूद संकर जी को ना चड़ाओ, गरीवों में बांट दो, तो आपने भी तो पिक्चर बना के हजार करोड कमाएे, आपने कितने करोड गरीबों में बांट दिये भाई आपने कितने होस्पिटल खुलोबा दिये आपने कितने कॉलेज, कितने उनिवर्सिटियां बनवा दि आप तो पिक्चर बनाने वाले हैं आप तो करोड पती नहीं अरब पती हैं आप तो गरीवों के लिए क्या बंबई सहर में फुटपात पर लोग नहीं सोते क्या उनके लिए आपने घर बनाने की विवस्था की के चलो हजार दो हजार गरीवों की आप ही मदद कर देते घर बना के दे देते उनके सर पर छाया हो जाती केवल गरीवों के नाम से पिक्च अब मैं अभी scientific उत्तर दूंगा कि संकर जी को दूद क्यों चड़ाया जाता है अभी मैं scientific समझाऊंगा आपको अब मुझे एक बात बताईये संकर जी पर दूद ना चड़ाओ इसकी picture बना दी पर शराव ना पियो कैसकी एकवी पिक्चर बने आज तक शराव नहीं पीनी चाहिए क्या इस बात की इन पिक्चर बनाने वाले सुपर डुपर श्टारोन एकवी पिक्चर बनाई अरे संकर जी को दूद चड़ाने वाला पांच रुपे का दूद चड़ाता है कोई हजार दो हजार का दूद नहीं चड़ाता है दस रुपे का दूद चड़ाता है शराब पेने वाला हजारों चूले बुझ गए सराव के कारण इस सराव ने देष का कितना बड़ा नुकसान किया है शराव के खिलाप एक फिक्चर ना बनाई पिक्शर की क्या कहें साहब सराव को प्रमोट करते हैं ये लोग कहते हैं कि जीना अगर जरूरी है तो पीना बहुत जरूरी है ये लोग कहते हैं कि मुझे पीने का सौख नहीं पीता हूँ गम भुलाने को अब बताओ इन मूर्खों को कौन समझाए के शराब पीने से गम जाता होता तो सबका अब तक चला गया होता शराब पीने से गम जाता नहीं है साहब गम आता है मूर्ख ता क्यों पाल रहे हो शराब पीने से सिवाए सत्यानास और सरवनास के कुछ ना होगा सरवनास होता है शरावियों का ये लोग शराव का प्रचार करते हैं लेकन कहते हैं संकर जी को दूद ना चड़ाओ अब सवाल मेरा आप से बताईए संकर जी पर दूद चड़ाने से देश का जादा नुकसान है या शराव पीने से देश का जादा नुकसान है उत्तर दो अपने बिवेक से अरे दूध तो गईया रोज देती है और दूध क्यों चढ़ाते हैं चलो मैं ये भी समझा दूँ आपको बताओ आप उत्तर दो सबसे जादा दूध संकर जी को किस महिने में चढ़ाया जाता है किस महिने में बैसे तो संकर जी को दूध लोग चढ़ाने वाले बारों महिने चढ़ाते हैं पर विसेश जो मान्यता है वह स्रावन की सावन को संकर जी को दूध चढ़ाते हैं अवशेक होता है रुद्र, हर आदमी अपने घर में माटी के संकर जी बनाकर रुद्र अवशेक करता है और संकर जी को दूद से अवशेक, अब मैं आपको समझाऊंगा कि संकर जी को दूद सावन में क्यों चड़ाया जाता है, उत्तर सुनिएगा, कितना साइन्टिफिक उत तो वह पानी आकास में जितना भी पॉलिशन होता है, प्रदूशन होता है, वह पहला पानी सारा प्रदूशन लेकर नीचे आता है, अपने पानी में घोल कर, और जब पानी नीचे जमीन पर गिरता है, तो उस पहले पानी से जो पहली घास तैयार होती है, चूंकि वह घास जहरीले पानी से तैयार होई क्योंकि पॉल्यूसन था न आप लोगों ने भी सुना होगा अपनी दादी से नानी से मा से के पहले पानी में नहाना नहीं चाहिए च्छत पर सुना है क्योंकि पहला पानी खतरनाक होता है जहरीला होता है उस जहरीले पानी से पहले मौसम की पहली वारिस से जब पानी नीचे गिरा तो घास होई उस घास में भी उस जहर के कुछ अवसेस पहुँच गए उस घास को गाय ने खाया तो गाय ने जहरीली घास खाई तो दूध कैसा हुआ उस जहर के कारण हलका सा दूध में कोई प्रभाव आ सकता है ऐसे हमारे रिसी मुनियों का रिसर्च है बाप दादों की रिसर्च है उन्होंने कहा कि भाई सावन का पहली घास का पहला दूध है वो खाओ मत क्योंकि हो सकता है जहरीला हो इसलिए वो दूद क्या करें दूद फेक भी नहीं सकते तो एक काम करो संकर जी को चड़ा दो पुन्य भी मिल जाएगा और दूद फेकने का पाप भी नहीं लगेगा ये परंपरा बनाई गई कि पहला दूद गाय का सावन के महिने का पहली घास का है ना हपता भर का दूद पहले वेश्ट भाई जब गाय पहली बार जनम बचिया बचड़े को जनम देती है तो उसका जो दूद होता है उसको क्या बोलते हैं पहले दूद को कील बोलते हैं है ना वो दूद खाया पिया नहीं जाता मतलब उसको फदूत फट जाता है रबड़ी जैसी हो जाती है आप समझते हैं तेली बोलते हैं तेली आपकी भासा में कुछ और बोलते होंगे तो